Welcome back to my YouTube channel let's go technical. तो आज आपको बताया जाएगा क्विक पार्ट्स ऑप्शन के बारे में जो आपके इंसर्ट टैब की के अंतर्गत टेक्स्ट ग्रुप में मिलता है। तो क्विक पार्ट्स ऑप्शन पे जब हम क्लिक करते हैं तो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट अपीयर होगी जिसके अंतर्गत चार पांच ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। तो इस क्विक पार्ट्स ऑप्शन की सहायता से हम एक क्या कर सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म तैयार कर सकते हैं। अगर उससे रिलेटेड आपको कोई भी वर्क करना रहे तो आसानी से आप कम से कम समय में उस चीज़ को पूरा कर सकते हैं। तो सिंपल, जैसे मान लीजिए आप कोई टेक्स्ट लिखते हैं, सेंटेंस लिखते हैं, जैसे मान लीजिए हमने टाइप कर दिया रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो यहाँ पे आपको इतना बड़ा टेक्स्ट टाइप करना पड़ जा रहा है। अगर इसी तरीके से जितना भी आपको शॉर्टकट की तैयार करना हो, शॉर्ट फॉर्म तैयार करना हो किसी टेक्स्ट का, तो आपको सिंपली क्या कर देना है, यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद जो है आपको इस टेक्स्ट को कर लेना है सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद जो है आप चले जाइएगा क्विक पार्ट्स ऑप्शन पे। जब इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे लास्ट में एक ऑप्शन हाईलाइट होगा, save selection to quick part gallery. जब हम इस पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे पूछेगा कि इसका नाम आप क्या रखना चाहते हैं, जो शॉर्ट फॉर्म हम तैयार करेंगे उसका क्या नाम होगा। हमने बताया कि इसका नाम हम रखना चाहते हैं रैम, ताकि आपको कभी भी रैंडम एक्सेस मेमोरी लिखने की ज़रूरत पड़े तो आपको पूरा वो टेक्स्ट टाइप करने की ज़रूरत ना हो, केवल आप आर ए एम टाइप कर दें तो अच्छी टेक्स्ट जो है आ जाए। उसके बाद हम कर देंगे ओके। तो ये हमने ओके कर दिया। तो इसी तरीके से जितना बनाना, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे जो है इक्वल रैंड करते हैं तो एक लिखा हुआ डॉक्यूमेंट आ जाता है। इसमें से हम इस पैराग्राफ का एक शॉर्ट फॉर्म बनाना चाहते हैं। जैसे इस पूरे पैराग्राफ को हमने कर लिया सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद जो है हम चले जाएंगे कहाँ पे, Quick Part gallery में। सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा save selection to quick part gallery. जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नेम पूछेगा, तो हम मान लीजिए टाइप कर लिए पैराग्राफ, ठीक है। टाइप करने के बाद हमने कर दिया ओके। तो ये हमारा शॉर्ट फॉर्म बन चुका। अब हमने इसको कर दिया डिलीट। अब डिलीट करने के बाद जो है अगर कभी भी इस डॉक्यूमेंट के अंतर्गत कहीं भी सेम चीज़ आपको रिपीट करना हुआ तो आपको उस चीज़ को पूरा टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आ जाइएगा क्विक पार्ट्स में, यहाँ पे देखिए पैराग्राफ नाम से बनाया गया, इस पर क्लिक कर दीजिए, डायरेक्ट इंसर्ट हो जाएगा। एक तरीका हो गया। दूसरा चीज़, इसी पे क्लिक कर रहे हैं तो आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी भी पूरा लिख कर आ जाएगा। अगर हम चाहते हैं शॉर्टकट तरीके से इसको लेकर आना तो आपको क्या लिखना है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी लिखना है तो आपको रैम लिखना है। रैम लिखने के बाद कीबोर्ड का एफ थ्री बटन प्रेस कर दीजिएगा। तो जब कीबोर्ड का एफ थ्री बटन प्रेस करेंगे तो चीज़ लिख कर आ जाएगा। अगला चीज़ देखिए, पैराग्राफ मुझे लेकर आना है। तो पैराग्राफ मुझे लेकर आना है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हम पूरा पैराग्राफ ही लिख दें उसके बाद एफ थ्री प्रेस करें, नहीं, उस पैराग्राफ का केवल पी कैरेक्टर हमने प्रेस कर दिया और कीबोर्ड का एफ थ्री बटन प्रेस कर दिया तब भी वो पैराग्राफ आ जाएगा। इसी तरीके से वहाँ पे रैम लिखा गया था, अगर हम उसका रैम की जगह पर क्या लिख दें, आर ए एम बस लिख दें, सॉरी केवल आर लिख दें और कीबोर्ड का एफ थ्री प्रेस कर दें तब भी आ जा रहा है। इसका मतलब ये होता है कि अगर उस कैरेक्टर से रिलेटेड केवल एक ही शॉर्ट फॉर्म है, तो वहाँ पे हर एक कैरेक्टर पे डिपेंड करता है। तो आर करेंगे तो आर नाम से केवल एक ही शॉर्ट फॉर्म बना है, तो केवल आप आर टाइप करके एफ थ्री कर देंगे तब भी लिख देगा, या तो आप पूरा लिखेंगे तब भी लिखेगा। तो एक तरीका तो ये हो गया कि हम क्या कर सकते हैं, किसी भी पैराग्राफ का, किसी भी सेंटेंस का, किसी भी Full form का शॉर्ट फॉर्म तैयार कर सकते हैं, ताकि उस डॉक्यूमेंट में कभी भी हमको उसको लिखना हो तो हमको पूरा टाइप करने की ज़रूरत ना पड़े। फिर यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो टेक्स्ट है, तो ऑटो टेक्स्ट में जाएंगे तो ये एचपी नाम से जो बनाया गया रहेगा ये रहेगा, तो ऑटो नाम से ये चीज़ है। इसके आगे जाएंगे तो डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी आएगा, तो इसके अंतर्गत जो है डॉक्यूमेंट में कहीं पे टाइटल जोड़ना चाहते हैं, पब्लिश डेट जोड़ना चाहते हैं, मैनेजर जोड़ना चाहते हैं, कीवर्ड जोड़ना चाहते हैं, कोई भी चीज़ ऐड करना है तो आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा तो यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, जब इस पे जाएंगे तो पता चल जाएगा कि ये चीज़ क्या है, तो कंपनी का फ़ोन नंबर है। तो ये सब डॉक्यूमेंट टाइटल में जब जाएंगे तो आपको सारा चीज़ देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे जो भी चीज़ें ऐड हुई रहती हैं। ठीक है, इसके बाद हम आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद जो है एक ही चीज़ सीख लिए। उसके बाद होता है यहाँ पे फील्ड। फील्ड में देखिए क्या है, इसी तरीके से आपका फील्ड भी आ जाता है। हम इस पर क्लिक कर दिए, क्लिक करने के बाद फील्ड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा बॉक्स आ गया। तो जिस पे हम क्लिक करेंगे तो उसी से रिलेटेड ये फॉर्मेट मिलेगा, जो फॉर्मेट आप चूज़ करना चाहते हैं वही फॉर्मेट यहाँ पे आ जाता है। तो आप क्लिक कर दीजिएगा, उसी तरीके का आ जाएगा। एक और चीज़ देख लीजिएगा, यहाँ पे बिल्डिंग ब्लॉक दे रहा है ऑर्गेनाइजर, तो यहाँ पे बहुत सारा ऑर्गेनाइजर आएगा। जो भी आपको पेज अच्छा लगे, जो भी स्टार्टिंग पेज आप रखना चाहते हैं जिस तरह का, वो आप कवर पेज का स्टाइल चूज कर सकते हैं। अगर हमने इस पे इंसर्ट पे क्लिक कर दिया तो देख सकते हैं कवर पेज मेरा जो है तैयार होकर आ जाएगा और उसी फॉर्मेट में होगा, और जो पहले पेज पे था वो दूसरे पेज पे चला जाएगा। ये था मेरा क्विक पार्ट्स ऑप्शन के बारे में डिटेल जानकारी। यदि मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे YouTube channel let's go technical को। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।